नमस्कार और आप देख रहे हैं WWE न्यू जिन्दी योट्यूब चनल तो गाइज इस वीडियो में कवर करेंगे तेजी से वाइरल हो रही एक वीडियो की जिसमें जोन मोक्षली अपनी बीवी रेने यंग को मारते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही बात करेंगे WWE के उस किस्षे की जब रेंडियो ओर्टन ने WWE पर केश कर रेसल मेनिया को रद कराने की धमकी दी थी तो गाइज वीडियो होगी काफी मज़ेदार इसे अंत तक जरूर देखेगा पूरवे WWE सुपरिस्टार और वर्तमान AEW सुपरिस्टार जोन मोक्सली का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वे अपनी पतनी रेने यंग को सुपर की कमारते हुए नजर आ रहे है दरसल जोन मोक्सली AEW में है और AEW के सुपरिस्टार सोन इस्पियर ने सभी को टोईलेट पेपर चैलेंज दिया जिसे रेने यंग भी स्विकार करती हुए नजर आई हालांकि अब रेने यंग ने ये वीडियो इस्टेग्राम से डिलिट कर दिया है इसका कारण क्या है फिलाल इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है तो चलिए अब बात कर लेते हैं उस वक्त की जब रेन्डी ओर्टन ने गुष्षे में रेसल मेंनय को कैंसिल करने की बात की थी दर रेसल 25 जिनमरी 2009 को रेन्डी ओर्टन ने रोयल रम्बल जीता था और यहीं से उनका रेसल मेंनय 25 के मैनिमेंट में जाने का रास्ता साफ हो गया और इसी दोरान रेंडी ओर्टन ने विंश मिकमेन पर भी हमला कर दिया था और इसी वज़े से एक हफते बाद इस टेपनी मिकमेन वकिलों के साथ रेंडी ओर्टन के पास गई और उन्हें धंकी दी जिस पर रेंडी ओर्टन ने कहा कि मेरे पास रेसल मेनिया का हिस्सा बनने का कानून यदिकार है और मैंने रोयल रंबल जीता है अगर तुमने मुझे आज फायर किया तो मैं तुम पर मुकदमा कर दूँगा लेकिन ना सिर्फ तुम पर मुकदमा करूंगा बलकि मैं इस साल का रेशलमेनिया भी नहीं होने दूगा और मैं कमपनी को भी बंद करा दू लेकिन यहाँ पर ट्रिपल एच ने रेंडी ओर्टन को हरा दिया तो गाईज क्या है आपके ख्याल कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर वीडियो पर संद आई हो तो इशे कर दीजिएगा लाइक और शेयर अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को देखने के लिए धन्यवाद